हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवोत्तम मॉडल सार्वजनिक सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार लाने में वांछनीय परिणाम प्राप्त करने में किस प्रकार सहायता कर सकता है? अगर हम कीवर्ड देखें तो सेवोत्तम मॉडल क्या है और इसका जो पब्लिक सर्विस डिस्ट्रीब्यूशन में क्या वांछनीय परिणाम लाने में मदद कर सकता है। इसके दो पार्ट है। इंट्रोडक्शन में हम लिखेंगे सेवोत्तम मॉडल क्या होता है और इसके लाभ क्या हैं। अगर हम देखें सामान्य अर्थों में सेवोत्तम मॉडल का सुझाव सेकंड एआरसी, सेवोत्तम मॉडल का सुझाव किसने दिया था? सेकंड एआरसी द्वारा दिया था। यह लोक सेवा वितरण में उत्कृष्टता लाने हेतु एक आकलन सुधार तंत्र उपलब्ध कराता है। इस मॉडल में तीन मुख्य घटक होते हैं, अर्थात नागरिकों के इनपुट प्राप्त करने के लिए एक चैनल उपलब्ध करा के चार्टर कार्यक्रम का प्रभावी कार्यान्वयन, लोक शिकायत और निवारण सेवाओं वितरण में उत्कृष्टता प्रदान करता है। सेवोत्तम मॉडल अगर छोटे अर्थों में समझें, सेवाओं को सही गुणवत्तायुक्त मानकयुक्त आधार पर लोगों तक पहुंचाना सेवोत्तम मॉडल है, जिसमें लोगों को अपने अधिकारों का, वस्तु की गुणवत्ता का या सेवा की गुणवत्ता का, मानक का, अगर कोई शिकायत होती है तो शिकायत निवारण का पूरी जानकारी होती है। यह मॉडल निम्नलिखित तरीकों से लोक सेवा वितरण में सुधार करने में सहायता कर सकता है। यह मॉडल सेवाओं को परिभाषित करता है, ग्राहकों को चिन्हित करता है कि कौन ग्राहक वास्तव में लाभार्थी है और कौन इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। प्रत्येक सेवा के लिए मानक और मानदंड निर्धारित करता है, जिसके लिए यह निर्धारित मानक को पूरा करने की एक क्षमता विकसित करता है। यह निर्धारित मानक को आधार मानक संगठनों के प्रदर्शन की निगरानी में सहायता करता है। यह एक स्वतंत्र प्रणाली के माध्यम से सेवा वितरण के संबंध में इसके प्रभाव का मूल्यांकन करता है और पर्यवेक्षण पर्यवेक्षण व मूल्यांकन के आधार पर सतत रूप से सुधार सुनिश्चित करता है। यह मॉडल सेवा वितरण को कार्यान्वित करने वाले संगठनों के लिए एक सहायक युक्ति है, जो सतत सुधार हेतु व्यवस्थित पहल के माध्यम से सेवा वितरण के लिए उनका मार्गदर्शन करता है। यह नागरिक केंद्रित सेवा वितरण के लिए विश्वसनीय एवं प्रमाणिक स्व मूल्यांकन या अंतराल विश्लेषण को आरंभ करने में कार्यान्वयन संगठन को सक्षम बनाता है। यह व्यवहारिक समाधान को विकसित करने में सहायता प्रदान करता करेगा, जिसे धारणीय परिणाम सुनिश्चित करने के लिए संगठन की दैनिक दिनचर्या में लागू किया जाएगा। इसके अतिरिक्त यह मॉडल बीआईएस भारत मानक ब्यूरो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड द्वारा विकसित अपनी प्रमाणन योजना के माध्यम से भी प्रोत्साहन प्रदान करता है और सार्वजनिक संगठनों को उत्कृष्टता का प्रतीक सेवोत्तम पुरस्कार प्रदान करता है। यह मॉडल सेवा वितरण के उत्कृष्ट मानकों को सुनिश्चित करने के लिए संगठनों के भीतर विश्वसनीय शिकायत निवारण तंत्र उपलब्ध कराता है। तो कहने का अर्थ क्या है कि सेवोत्तम मॉडल क्या है? सेवाओं को उत्तम तरीके से प्रस्तुत करना, अर्थात सेवाओं की मानक गुणवत्ता, शिकायत निवारण आदि पारदर्शिता, जवाबदेही जैसे मानकों को निर्धारित करना और इसी के को लेकर ही केंद्रीय लोक शिकायत निवारण और निगरानी प्रणाली ऑनलाइन पोर्टल की स्थापना वर्ष 2007 में सेवोत्तम मॉडल के शिकायत निवारण स्तंभ को सुदृढ़ करने के लिए की गई थी। हालाँकि सेवोत्तम मॉडल के अभिप्रेत उद्देश्य की प्राप्ति हेतु कुछ मुद्दों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। नागरिक अधिकार पत्रों को और अधिक प्रभावी बनाने की आवश्यकता है। इसका निरूपण व्यापक परामर्श के माध्यम से सुनिश्चित किया जाना चाहिए। अंतिम उपयोगकर्ता की प्रतिपुष्टि के आधार पर मानकों का मूल्यांकन और निर्धारित करने हेतु अधिक प्रभावकारी पद्धति की आवश्यकता है। लोक सेवाओं वितरणों के मानकों के बारे में जन, जनता को अवगत कराना चाहिए। अगर हम देखें नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। जिस प्रकार पीछे दबाव समूह आया था, अब ये स्वयं सहायता समूह है। स्वयं सहायता समूह भी एक प्रकार का दबाव समूह होता है, लेकिन ये सरकार पर दबाव नहीं डालता, बल्कि अपने हितों की पूर्ति के लिए ही कार्य करता है। क्वेश्चन देखते हैं क्या है, स्वयं सहायता समूह क्या है, सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या है। पर्याप्त उदाहरणों की सहायता से ग्रामीण निर्धनों की ग्रामीण निर्धनों की विकास संबंधी चुनौतियों का समाधान करने की उनकी क्षमता का विवेचन करें। What are self help groups? Discuss their potential in addressing the development challenge of the rural poor area with the help of adequate example. देखो इसमें क्या क्या है, इंट्रोडक्शन में लिखेंगे हम सेल्फ हेल्प ग्रुप यानी स्वयं सहायता समूह क्या है और पर्याप्त उदाहरणों के साथ ग्रामीण जो निर्धन है उनके द्वारा कौन कौन सी चुनौतियाँ फेस की जाती है और उन चुनौतियों को निपटने के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप कैसे मदद करता है। सामान्य अर्थों में एक प्रकार का दबाव समूह ही है जो कुछ लोगों का एक संगठन है ग्रामीण स्तर पर, खासकर महिलाओं का, जो कि क्या करते हैं अपने बचत, लेकिन इस जो सेल्फ हेल्प ग्रुप को पर्याप्त रूप से दबाव समूह नहीं कह सकते, क्योंकि सेल्फ हेल्प ग्रुप और दबाव समूह में वैसे डिफरेंस क्या है। दबाव समूह है सरकारी सरकार के ऊपर दबाव डालते हैं, लेकिन सेल्फ हेल्प ग्रुप दबाव ना डालने के का न डालने के साथ साथ क्या करते हैं, ये अपनी बच्चों बचत को संग्रहित करते हैं और उनमें से कुछ सदस्यों को कुछ सदस्यों को कम ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराते हैं।
अगर हम देखें सेल्फ हेल्प ग्रुप एक छोटे क्षेत्र में रहने वाले ऐसे लोगों के छोटे समूह होते हैं, दस से बीस सदस्य होते हैं, जिनकी सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि समान होती है, जो अपने जीवन स्तर की दशाओं को सुधारने हेतु एक समूह के रूप में संगठित होते हैं। ये लोग बचत करते हैं और सामान्य विधि और से पारस्परिक योगदान करके स्वेच्छा से सेल्फ हेल्प ग्रुप का गठन करते हैं। सामान्य निधि का निर्माण समूह के सदस्यों को ऋण प्रदान करने के लिए किया जाता है। यह ऋण समूह के सदस्यों के निर्णय के अनुसार ही दिया जाता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप के सदस्य स्व सहायता, एकजुटता और पारस्परिक हित के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। उनका सेल्फ हेल्प ग्रुप गतिविधियों में निम्नलिखित कारकों के कारण ग्रामीण निर्धनों के विकास संबंधी चुनौतियों को पर प्रभाव डालते हैं। जिस प्रकार ऋण तक पहुँचे, जिस प्रकार क्या कहते हैं, गाँव के लोग ऋण बैंकों से ऋण लेना, गाँव के लोगों के लिए बैंकों से ऋण लेना एक बहुत बड़ा कार्य है। सामान्यतः बैंक ग्रामीण क्षेत्रों में ऋण देने के इच्छुक नहीं रहते, लेकिन सेल्फ हेल्प ग्रुप के निर्माण के बाद इनकी बैंकों तक पहुँच हो जाती है और साख ऋण तक सेल्फ हेल्प ग्रुप विभिन्न परियोजनाओं हेतु समय पर ऋण प्राप्त कर सकते हैं, जो सदस्यों के लिए स्वरोजगार के अवसरों का सृजन करने में सहायता करता है, जैसे बंधक भूमि को मुक्त कराने, कार्यशील पूंजी आवश्यकताओं की पूर्ति, आवासीय सामग्री हेतु और सिलाई मशीनों, हथकरघा, मवेशी इत्यादि जैसी संपत्ति क्रय करने हेतु। चूँकि सेल्फ हेल्प ग्रुप में किसी एक सदस्य द्वारा ऋण अदा न करने के किसी भी मामले को अन्य सदस्यों द्वारा गंभीरता से लिया जाता है, अतः बैंक इन्हें किसी सहपार्श्विक ऋण, पैसा पार्श्विक यानी मतलब सिक्योरिटी के बिना भी ऋण उपलब्ध कर, करा देता है, क्योंकि जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है नैतिक नियमों पर भी आधारित होता है। अगर कोई ऋण का ना चुका, नहीं चुकाता तो जो सेल्फ हेल्प ग्रुप के सदस्य हैं उसके ऊपर नैतिक दबाव बनाते हैं, जिसके कारण एनपीए की समस्या भी हमारी सोल्व हो सक जाती है। उदाहरण के लिए हाल ही में सरकार ने महिला सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए कोलेटरल मुक्त ऋण को दोगुना करने करते हुए 10 लाख से बढ़ाकर 20 लाख करने की घोषणा की है। कारण एनपीए की खतरा बहुत कम होता है और इसके कारण क्या करते हैं, बिना कुछ गिरवी रखे वो अब 10 लाख के बजाय 20 लाख तक ऋण ले सकते हैं। नेक्स्ट हमारा ग्रामीण उद्यमिता। ग्रामीण उद्यमिता, इससे क्या होता है, अगर किसी के पास पैसे आएँगे तो वो उद्योग शुरू कर सकते हैं और उद्योग शुरू करने के बाद सेल्फ हेल्प ग्रुप ने अपने सदस्यों को गैर कृषि क्षेत्रों से आय सृजित करने वाली गतिविधियों में संलग्न किया है, जैसे परिधान, तैयार कपड़े, चमड़े के उत्पाद, मिट्टी के बर्तन, खिलौने, गैर घरेलू उपभोग के सामान, वन आधारित उत्पाद जैसे गन्ना उत्पाद, शहद, बाँस के उत्पाद, डंडे वाले झाड़ू, भोजन के लिए पत्तों में कप लपेट, कपे, कप प्लेट बनाना और इससे निर्धन, निर्धनता उन्मूलन होती है, क्योंकि ऋण तक पहुँच होती है। ऋण होने के बाद वो अपना उद्योग स्टार्ट कर सकते हैं। उद्योग स्टार्ट करने के कारण उनको आमदनी होती है। आमदनी होने के कारण उनका जीवन स्तर में सुधार होता है और गरीबी को कम होती है, गरीबी को कम करने में सहायता करती है। उदाहरण के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना ग्रामीण निर्धनों को सेल्फ हेल्प ग्रुप में संगठित करके कार्यान्वित की जा रही है। यह उन्हें कौशल प्रशिक्षण, वित्तीय संस्थानों के साथ सहायक साख प्रदान करवाना आदि में महत्वपूर्ण योगदान कर रही है। ग्रामीण महिलाओं का सशक्तिकरण। ग्रामीण महिलाएँ स्वयं सहायता समूह महिलाओं को उद्यमी बनने, जोखिम उठाने, वित्तीय स्वतंत्रता अर्जित करने, उनके घरों और गाँव में लिए जाने वाले निर्णयों में अधिक से अधिक भागीदारी सुनिश्चित करने में सक्षम बनाते हैं। उदाहरण के लिए कुदुमसरी केरल में, ये क्या है, एक सेल्फ हेल्प ग्रुप है, केरल में इंपॉर्टेंट है कुदुमसरी केरल में। चेतना रानी महिला है सेल्फ हेल्प ग्रुप राजस्थान में, और सेवा आदि स्वयं सहायता समूह है महत्वपूर्ण कार्य कर रहे हैं। कौन कौन से? कुदुमश्री कुदुमश्री, चेतना रानी चेतना रानी और सेवा। सतत विकास के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। पारंपरिक संसाधनों प्रणालियों के संरक्षण के लिए उपयोग भी उपयोग के लिए भी उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। उदाहरण के लिए मावकिरनोट सेल्फ हेल्प ग्रुप को मेघालय के मावकिरनोट में बावन फुट लंबे जीवित वृक्षों के जड़ के सेतु के संधारणीय उपयोग के लिए वर्ष 2016 में जैव विविधता पुरस्कार मिला था। मेघालय में जड़ों से क्या पुल बना दिया था? किस ग्रुप की मदद से? मावकिरनोट मावकिरनोट की मदद से। इस प्रकार सेल्फ हेल्प ग्रुप ग्रामीण आर्थिक अर्थव्यवस्था को सहयोग करने हेतु अनेक अवसर प्रदान करते हैं। हालाँकि उन्हें अधिक प्रभावी बनाने और उनकी क्षमता का पूर्ण उपयोग करने हेतु कुछ कदम उठाए जाने की आवश्यकता है, जैसे कि सेल्फ हेल्प ग्रुप का तीव्रता से डिजिटलीकरण किया जाए, सेल्फ हेल्प ग्रुप को विपणन संलग्नता प्रदान करना, सरकार द्वारा सुविधाकर्ता प्रवर्तक की भूमिका का निर्वहन करना। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डिजिटल स्वास्थ्य देखभाल की क्षमता और संबंध चुनौतियों पर प्रकाश डालिए। देखो डिजिटल स्वास्थ्य देखभाल क्या है, इसमें इसको लेकर भारत की क्षमता क्या है और क्या क्या चुनौतियाँ हैं, सरकार द्वारा कुछ जो हम निष्कर्ष में कुछ प्रयास भी लिख सकते हैं। Highlight the potential and challenge associated with digital health care India. ठीक है, डिजिटल हेल्थ केयर का मतलब देश के विभिन्न क्षेत्रों में, दुर्गम क्षेत्रों में गरीब लोगों तक स्वास्थ्य सुविधा को पहुँचाने के लिए सूचना प्रौद्योगिकी, साइंस एंड टेक का प्रयोग डिजिटल हेल्थ केयर के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। भारत में इसकी क्या संभावनाएँ हैं, क्या क्षमताएँ हैं और क्या चुनौतियाँ हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। डिजिटल स्वास्थ्य देखभाल का तात्पर्य क्या है? बीमारी और स्वास्थ्य जोखिम का प्रबंधन करने और स्वास्थ्य कल्याण को प्रोत्साहन देने के लिए चिकित्सा और स्वास्थ्य से संबंध अन्य व्यवसाय में सूचना और प्रौद्योगिकी का उपयोग करना, जिसको हम टेलीमेडिसिन भी कह सकते हैं। टेली मेडिसिन भी कह सकते हैं। और इसमें डिजिटल उपकरणों जैसे मोबाइल स्वास्थ्य, टेली हेल्थ, स्वास्थ्य सूचना प्रौद्योगिकी, टेलीमेडिसिन का उपयोग किया जाता है। भारत के लिए डिजिटल स्वास्थ्य परिणामों में समग्र सुधार हेतु एक सक्षमकर्ता के रूप में संभावनाएँ प्रस्तुत करता है, जैसे सभी के लिए स्वास्थ्य। यह P R I, ASHA, self help group, A N M के नेटवर्क का उपयोग करके टेली परामर्श द्वारा दूरस्थ क्षेत्रों में स्वास्थ्य देखभाल की उपलब्धता सुनिश्चित करा सकता है। अर्थात अगर कोई दिल्ली में डॉक्टर है, वो मेघालय में बैठे किसी छोटे डॉक्टर या जूनियर डॉक्टर को वीडियो कॉल के माध्यम से किसी बीमारी के बारे में सलाह दे सकता है और यह जूनियर डॉक्टर उस बीमारी का इलाज कर सकता है। इसका कारण क्या है? टेलीमेडिसिन अर्थात वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ऑनलाइन के माध्यम से सीनियर डॉक्टर का जूनियर डॉक्टर को सलाह देकर उपलब्ध करवाया जा सकता है इलाज। यह निर्धनों को प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जैसी स्वास्थ्य बीमा योजनाओं से जोड़कर उन्हें निःशुल्क उपचार प्रदान करके स्वास्थ्य सेवाओं को किफ़ायती बना सकता है, क्योंकि जो स्वास्थ्य बीमा योजना है ये ऑनलाइन योजनाएँ हैं जिसके आधार पर क्या कह सकते हैं स्वास्थ्य सेवाओं को किफ़ायती बनाया जा सकता है। योजना और नीतियों का प्रभावी कार्यान्वयन। अगर कोई नीतियाँ योजना बनाई जाती है लेकिन उसको जन जन तक पहुँचाने के लिए स्वास्थ्य जन जन पहुँचाने के लिए सूचना प्रौद्योगिकी की मदद का सहारा लिया जाता है और उसको समावेशी स्वास्थ्य योजना सुविधाएँ प्रदान की जा सकती हैं। नागरिकों को सुविज्ञ निर्णय में सक्षम बनाना, सटीक स्रोतों द्वारा सही जानकारी के माध्यम से नागरिक सर्वोत्तम संभव सर्वोत्तम संभव स्वास्थ्य देखभाल का लाभ उठाने के लिए उचित चिकित्सकों का चयन करने, परामर्श हेतु मिलने का समय निर्धारित करने, परामर्श शुल्क का भुगतान करने आदि जैसी चुनौतियों का समाधान कर सकते हैं। देखभाल की गुणवत्ता में सुधार, इलेक्ट्रॉनिक स्वास्थ्य रिकॉर्ड एक ही मंच पर मरीजों की जानकारी को डिजिटल रूप में संचलित संचित कर कर चिकित्सकों को अल्पावधि में सटीक उपचार करने में मदद कर सकते हैं। मतलब क्या है, जो डिजिटलीकरण होने के कारण जो किसी मरीज़ का बायोडाटा एक जगह पर संग्रहित होने के कारण डॉक्टर को उसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाती है और उपचार को सही दिशा प्रदान कर सकता है। डिजिटल नवाचार भविष्य में कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित समाधान की सुविधा विभिन्न प्रक्रियाओं में सहायता करने और उन्हें स्वचालित करने के अतिरिक्त विभिन्न रोगों का सटीक रोग निदान कर सकती है। इस प्रकार ये स्वास्थ्य देखभाल पेशेवरों की क्षमता को, पेशेवर की आवश्यकता को कम करती है। और चुनौतियाँ क्या क्या है भारत में डिजिटल के लिए? सामान्य चुनौतियाँ हैं। नंबर एक, संरचनात्मक चुनौतियाँ। संरचनात्मक चुनौतियाँ, प्रणाली प्रणाली को पारंपरिक प्रणाली को रूपांतरित करना, क्योंकि लगातार चलता आ रहा है उसको एकदम बदलना, डिजिटल स्वास्थ्य मिशन इस चुनौती निपटने में मदद कर सकता है। और जिस प्रकार एक जो कुशल मानव संसाधन है, कुशल मानव संसाधन है उसकी कमी है, अवसंरचना की कमी है और डिजिट डेटा का निजता का भी खतरा है, जो हमने पहले भी पढ़ लिया है। और इसी तरह हम देखें कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है। लेकिन हम निष्कर्ष में एक राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 भी डाल सकते हैं कि इस संदर्भ में राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 द्वारा डिजिटल स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी पारिस्थितिक तंत्र के निर्माण की परिकल्पना की गई, जिसके तहत अन्य विकल्पों के साथ नेशनल हेल्थ स्टैक का निर्माण करना, जिनका उद्देश्य विभिन्न चुनौतियों का समाधान करना, सभी के लिए स्वास्थ्य देखभाल सुनिश्चित करने के संधारणीय विकास लक्ष्य तीन को प्राप्त करना, सतत विकास लक्ष्य तीन। नेक्स्ट हमारा है भारत में किफ़ायती आवास की आवश्यकता को स्पष्ट कीजिए और सरकार द्वारा कदम बताने। किफ़ायती मतलब अफोर्डेबल हाउस एंड सरकार द्वारा कौन कौन से कदम उठाए हैं। मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा के तहत आवासों को जीवन की मूलभूत आवश्यकता में से एक माना गया है। भारत के उच्चतम न्यायालय ने अपने विभिन्न निर्णयों में आवास का अधिकार, पर्याप्त रहने की जगह, सुरक्षित एवं गरिमापूर्ण संरचना, स्वस्थ और सभ्य परिवेश, पर्याप्त प्रकाश, युद्ध शुद्ध वायु और जल, बिजली, स्वच्छता और अन्य नागरिक सुविधाएँ जैसे सड़क जीवन के अधिकार के अंतर्गत आते हैं। मतलब एक सार्वभौमिक अधिकार है ये रहने की अच्छी जगह। हालाँकि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में 17 लाख से अधिक व्यक्ति बेघर हैं और भारत में लगभग अट्ठाईस प्रतिशत शहरी आबादी किराए के आवास में रही है, रह रही है। अगर दो आंकड़े याद रखें कि 17 लाख लोग बेघर हैं और अट्ठाईस प्रतिशत किराए के आवास पर रह रहे हैं शहरों में। भारत में किफ़ायती आवास की आवश्यकता क्यों है? नंबर एक तो तीव्र शहरीकरण हो रहा है, जिसके कारण एक संकुलन की समस्या, मतलब आवास कम है और चालीस पर दो हज़ार तीस में चालीस प्रतिशत से अधिक शहरी क्षेत्र में निवास करने की संभावना है, जो कि दो हज़ार ग्यारह की जनगणना अनुसार भारत में बत्तीस प्रतिशत जनसंख्या शहरी और शहरी हो चुकी है और 2030 तक कितनी हो जाएगी? चालीस प्रतिशत, जिससे जो शहरी संसाधन है, रहने की जगह है, प्रदूषण है, उन पर अतिरिक्त दबाव बढ़ेगा। और शहरी जो आवास नीति है, ज़मीन खरीदना, ज़मीन किराए पर लेना बहुत महँगा है, इसलिए भारत में किफ़ायती आवास की आवश्यकता है। दूसरा, बहुसंख्यक निम्न और मध्यम आय वर्ग वाले, नु कहे जो अमीर लोग हैं वो बहुत कम संख्या में हैं और अधिकतर लोग तो निम्न और मध्यम आय वर्ग से संबंधित हैं। भूमि के अवैध अतिक्रमण को रोकना इसके लिए भी ज़रूरी है, क्योंकि क्या करते हैं, महँगी भूमि आवास नीति के कारण लोग क्या करते हैं, जो अवैध स्थल हैं स्थल हैं जैसे झुग्गी झोपड़ियाँ, स्लम, रेलवे पटरी के आसपास के क्षेत्र को ऊपर अवैध कब्जा कर लेते हैं। और सहकारी शहरी संकुलन का समाधान करना, क्योंकि इससे भीड़ भाड़ होने के कारण जल के ऊपर, वायु के ऊपर प्रदूषण संसाधनों के ऊपर अतिरिक्त बोझ होने के कारण शहरी संकुलन की स्थिति उत्पन्न होती है, हो जाती है। इस संकुलन के समाधान के लिए किफ़ायती आवास की आवश्यकता होती है। किराए के आवास क्षेत्र को नियंत्रित करना, क्योंकि जो मकान मालिक है वह अपने मनमाने तरीके से किराए वसूली करते हैं और उनके साथ किराएदारों के साथ बदसलूकी और बदव्यवहार करते हैं। बेहतर जीवनता के लिए, क्योंकि हर व्यक्ति को मान, हर व्यक्ति को गरिमापूर्ण जीने जीने का अधिकार है, लेकिन जो किराए पर रहते हैं वो केवल अपने मौलिक ज़रूरतों को पूरा करने में असक्षम होते हैं, क्योंकि उनको अपनी कमाई का अधिकतर हिस्सा किराए में ही देना पड़ता है। विपरीत पलायन का समाधान, इससे क्या होता है कि किफ़ायती आवास की कमी से निर्धनों को असुरक्षित और अस्वास्थ्यकर दशा में रहने और तो विवश होना पड़ता है। यह विपरीत पलायन में वृद्धि कर सकता है। सरकार द्वारा क्या क्या कदम उठाए हैं, ये इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री आवास योजना, जिसके तहत क्या है, 2022 तक सभी को शहरों में आवास दिया जाएगा। किफ़ायती आवास संरचना, किफ़ायती आवास को अवसंरचना का दर्जा देना, यह निम्न दरों पर ऋण, कर रियायतों, विदेशी निजी पूंजी के प्रवाह में वृद्धि जैसे संबंध लाभों को सहायता सहायता प्रदान करेगा। जीएसटी में कमी, किफ़ायती आवास परियोजना पर जीएसटी को प्रभावी आठ से घटाकर एक प्रतिशत कर दिया। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप सरकार के द्वारा, क्योंकि जीएसटी जो अवसंरचना निर्माण है उस पर कितना, पहले कितना था, आठ परसेंट था, उसको घटाकर कितना कर दिया, एक। समर्पित किफ़ायती आवास निधि, अफोर्डेबल हाउस फैसिलिटी फैसिलिटी, निम्न लागत वाले आवासों की मांग और आपूर्ति को बढ़ावा देने के लिए प्राथमिकता वाले क्षेत्रों के ऋण की कमी और पूर्णतः चुकता बॉन्ड से वित्त घोषित किए जाने के लिए राष्ट्रीय आवास बैंक में आवास बैंक का सृजन, आवासीय आवास निधि का सृजन किया गया। भू संपदा विनियमन और विकास अधिनियम 2016, इस अधिनियम का उद्देश्य आवास खरीदारों के हितों का संरक्षण करना। एक कानून बना दिया 2016 भू संपदा निधि, जिसमें क्या है, भू आवास खरीदारों के हितों का संरक्षण करना, साथ ही यह सुनिश्चित करना कि भू संपदा परियोजना का विक्रय क्रय और कुशलता पारदर्शी प्रक्रिया से संपन्न किया जा सके। सरकारों द्वारा कुछ मुद्दे पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है, जैसे विविध भौगोलिक दशाओं को ध्यान में रखते हुए सभी के लिए किफ़ायती आवास की समावेशी परिभाषा सुनिश्चित करना और संगठित वित्त को सुलभ बनाना, विनियामक बाधाओं को समाप्त करना आदि। इस लक्ष्य की प्राप्ति हेतु इस क्षेत्र में निजी निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए कुछ आवश्यक कदम उठाए जाने की आवश्यकता है। इस संदर्भ में भारत में समावेशी किराए के आवास किराए के आवास बाजार के निर्माण और किराएदारी के मामले को विनियमित करने के लिए राष्ट्रीय शहरी आवास किराया नीति 2015, एक अलग राष्ट्रीय शहरी आवास किराया नीति 2015 और प्रारूप मॉडल किराएदारी अधिनियम 2019 का ड्राफ्ट भी जारी किया गया है।
हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, भारत में कुपोषण की व्यापकता के कारणों को वर्णन की कुपोषण की व्यापकता के कारणों का वर्णन करना है और राष्ट्रीय पोषण मिशन का महत्व पर प्रकाश डालना। तीन पार्ट हमारे कुपोषण और कारण और राष्ट्रीय पोषण नीति। यूनिसेफ की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कुपोषण की कुपोषण पाँच वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों में होने वाली मृत्यु में उनहत्तर प्रतिशत मृत्यु प्राथमिक मृत्यु का प्राथमिक कारण कुपोषण है। मतलब जितनी बच्चे बाल मृत्यु होती है उसका कारण क्या है? कुपोषण। और इस, इसके अतिरिक्त कुपोषण क्या है? मतलब अल्प मात्रा में अधिक मात्रा में जो पोषक तत्वों की अधिकता व कमी कुपोषण कहलाती है। कुपोषण इसके अतिरिक्त रिपोर्ट में मतलब पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्वों की प्राप्ति ना होना कुपोषण है, जिसके कारण शारीरिक मानसिक विकास नहीं होता। इस रिपोर्ट के अनुसार क्या किया गया है कि भारत में पाँच वर्ष से कम आयु का प्रत्येक दूसरा बच्चा किसी न किसी रूप से कुपोषित है, जिसमें पैंतीस प्रतिशत बच्चे ठिगनेपन, सत्रह प्रतिशत बच्चे शारीरिक रूप से अल्पविकसित होते हैं और दो प्रतिशत रूप बच्चे मोटापा से ग्रस्त होते हैं। वयस्कों में तेईस प्रतिशत मिले, बीस प्रतिशत पुरुष को अल्पपोषित माना जाता है। कुपोषण के कारण क्या है? भोजन तक अपर्याप्त पहुँच है, गरीबी है, संक्रामक रोग है, मातृत्व स्वास्थ्य सुविधाओं में कमी है और सामाजिक और सांस्कृतिक कारण है जिसमें महिलाओं को द्वितीय दर्जे प्राणी आंका जाता है। इसी प्रकार सर राष्ट्रीय पोषण नीति का क्रियान्वयन किया था क्रियान्वयन किया था कुपोषण को दूर करने के लिए और 2030 तक कुपो सभी प्रकार के कुपोषणों को कम कमी लाना राष्ट्रीय पोषण पोषण मिशन की एक रणनीति का महत्वपूर्ण घटक है। इस मिशन का उद्देश्य क्या है? 2022 तक ठिगनेपन, अल्प पोषण और कम वजन में दो परसेंट की कमी करना और एनीमिया में तीन प्रतिशत की कमी करना वो है महत्वपूर्ण लक्ष्य है। और बेहतर इसके क्या क्या किए हैं? जो बेहतर सेवा वितरण है उसको प्रभावी बनाना, जिस प्रकार आंगनबाड़ी सेवाएँ हैं, मिड डे मील है, मातृत्व मातृत्व वंदना योजना है आदि, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन है, स्वस्थ भारत मिशन है और जो पीडीएस है उनको भी अच्छी तरह से चलाना और मनरेगा जैसी योजनाओं को सही से क्रियान्वित करना ताकि लोगों के पास पैसा हो। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग के द्वारा लोगों को जानकारी देना, जागरूक करना और प्रारंभिक हजार दिनों हेतु एक हज़ार दिनों हेतु गहन स्वास्थ्य और पोषण सेवाएँ प्रदान करना, जन आंदोलन कर इस कुपोषण के प्रति लोगों को तैयार करना। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अगर कोई सुझाव हो तो हमें बताएँ ताकि हम मोटिवेट हों और आपकी परी और मेंस की तैयारी में भागीदार बने। जो गलती मैंने की है परी और मेंस में वो आप ना करें। धन्यवाद दोस्तों।